Hey guys, welcome to Success Dilip. मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। Ministry Of Defence रक्षा मंत्रालय की तरफ से परमानेंट सरकारी नौकरी की ज़बरदस्त वैकेंसीज निकल चुकी है, जो कि ऑल इंडिया के कैंडिडेट Apply कर सकते हैं। 740 पोस्ट से भी ज़्यादा परमानेंट सरकारी की वेरियस वेरियस पोस्ट पर वैकेंसीज इनवाइट की गई है। ऑल इंडिया के ITI, Diploma, degree, B BTech student eligible हैं। सबसे बड़ी बात, जो ITI के पास आउट स्टूडेंट हैं वो ऑल ट्रेड के कैंडिडेट Apply कर सकते हैं। आपका कोई सा भी ट्रेड है, 64 ट्रेड है इनमें से, और जितने भी सारे पॉपुलर ट्रेड है जो डिमांडिंग है, जो काफ़ी ज़्यादा डिमांड है मार्केट में, वो सारे ट्रेड एलिजिबल हैं। Then यहाँ पर ITI स्टूडेंट के लिए ट्रेड्समैन मेट की वैकेंसी है। तो चलिए डिटेल नोटिफिकेशन वाइज बात करते हैं। ऑफिशियल नोटिफिकेशन इसकी रिलीज हो चुकी है, फॉर्म आप Apply कर सकते हो। सब कुछ जानना बहुत ज़रूरी है, इसलिए वीडियोस को अंत तक पूरा देखिएगा। बेहतरीन सरकारी है, बहुत दिनों के बाद ये सरकारी नौकरी निकलती है, सो मौका मत जाने देना। तो स्टार्ट करते हैं वीडियोस को। आगे बढ़ने से पहले नए हैं सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, वीडियोस को लाइक कर दें, साथ में अपना ट्रेड ज़रूर कमेंट करना, ब्रांच कमेंट करना, ताकि मैं बता सकूं कि आप एलिजिबल हो या फिर नहीं। गाइस, Ministry Of Steel ने एक बेहतरीन अपॉर्चुनिटी लॉन्च की गई है आप सारे स्टूडेंट के लिए, जो कि मैं बताने वाला हूँ। ANDT और NIST ने मिलके एक Job Oriented Program लॉन्च किया गया है। इस प्रोग्राम्स के लिए ऑल इंडिया के फ्रेशर कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। हालांकि ये प्रोग्राम बहुत पहले लॉन्च की गई है, लेकिन इसकी ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की डेट एक्सटेंड हो चुकी है। जी हाँ, अब ये रजिस्ट्रेशन आप 15 अगस्त 2024 तक कर सकते हैं। अगर आपने अभी तक नहीं किया सो हरी अप गाइस। इसमें ऑल इंडिया के फ्रेशर कैंडिडेट Apply कर सकता है। क्वालिफिकेशन 10th पास हो, 12th पास हो, B.Sc डिग्री हो, या फिर आपने ITI कर रखी हो किसी भी ब्रांच से, Diploma कर रखी हो किसी भी ब्रांच से, आपने बी B.Tech कर रखी हो, एनी ब्रांच के कैंडिडेट, फ्रेशर कैंडिडेट Apply यहाँ पे कर सकते हैं। सिलेक्शन प्रोसेस इसका online written exams merit base पे होगा और ये एग्जाम्स आपका 17 से 18 अगस्त 2024 को कंडक्ट कराई जाएगी। एंट्रेंस एग्जाम्स की कुछ फी होगी एक सौ पच्चीस रुपये फॉर General के लिए, सौ रुपये S T S C O B C के लिए और पचास रुपये फॉर फीमेल्स कैंडिडेट के लिए। अदरवाइज आप टेंथ ट्वेल्थ पास हैं तो एक हज़ार रुपये एप्लीकेशन चार्ज होगी, लेकिन अगर आपका मेरिट में नाम नहीं आता है तो ये सारे आपकी एप्लीकेशन फी रिफंड हो जाएगी। एंड एग्जाम में जैसा भी परफॉर्मेंस आएगा, अगर आपका रैंक अच्छा आता है तो उसके अनुसार से आपको स्कॉलरशिप भी प्रोवाइड की जाएगी। सो हरी अप गाइज, आप ITI, Diploma, degree, tenth pass, twelfth pass जो भी हैं सारे कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। इस लिंक पे क्लिक करके आप रजिस्ट्रेशन कर लेना। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है 15 अगस्त 2024 से पहले। एग्जाम्स के बाद किसी एक कोर्स में ज्वाइन करना होगा। इनमें से बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट कोर्सेस अवेलेबल हैं, जहाँ पे किसी भी एक पर्टिकुलर कोर्स को आप ज्वाइन कर सकते हैं और इन्हें करने के बाद आप इंडिया के टॉप एमएनसीज में जॉब आप पा सकते हैं। सो हरी अप गाइस, लिंक सारे डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। ये है ऑफिशियल नोटिफिकेशन। पहले शॉर्ट नोटिफिकेशन की जानकारी मैं ऑलरेडी दे चुका हूँ। ये सिविलियन की पोस्ट इंडियन नेवी ट्रेड्समैन की जो रिक्रूटमेंट निकलती है वो पहले निकलती है सिविलियन की ट्रेड्समैन मेट की, अलग डिपार्टमेंट में टीएमएम की। ये न्यू रिक्रूटमेंट है 2024 की पहली वैकेंसी सिविलियन में।
740 से भी ज़्यादा पोस्ट पर वैकेंसीज है, तो ज़रूर Apply करना। अलग अलग पोस्ट पर वैकेंसी है, यहाँ पर आपको group B, group C level की पोस्टें आपको देखने को मिलेगी। चलिए स्टार्ट करते हैं। आगे बढ़ने से पहले वीडियोस को पूरा देख के जाइएगा ताकि आपकी सारी डाउट्स क्लियर हो जाए। ऑनलाइन एप्लीकेशन इनवाइटेड, जो भी फॉर्म भरेंगे, सबसे पहले ग्रुप बी की वैकेंसीज देखते हैं। ये ग्रुप बी की रिक्रूटमेंट है, इनके कमांड होते हैं अलग अलग वैकेंसीज की, जहां पर चार्जमैन की वैकेंसीज है, चार्जमैन फैक्ट्री में, चार्जमैन मैकेनिक में या फिर साइंटिफिक असिस्टेंट में। टोटल अलग अलग लेवल पे वैकेंसीज आपको देखने को यहाँ पर मिल जाएगी। फिर वैकेंसी कुछ पोस्ट ग्रुप सी में ड्राफ्टमैन का कंस्ट्रक्शंस में रिक्रूटमेंट है, ये मात्र दो पोस्ट पर है, पच्चीस हज़ार से इक्यासी हज़ार सैलरी मिलेगी। फायरमैन की पोस्ट है, फायरमैन अलग अलग कमांड में western, eastern, southern and Andaman Nicobar command में चार सौ चौवालीस सबसे ज़्यादा वैकेंसीज है फायरमैन की, चार सौ चौवालीस पोस्ट पर बम्पर वैकेंसीज। ऑल इंडिया के कैंडिडेट, फ्रेशर कैंडिडेट Apply कर सकते हैं। तिरसठ हज़ार दो सौ तक सैलरी यहाँ पर आपको मिलती है। नेक्स्ट है फायर इंजन ड्राइवर की वैकेंसीज, ये भी अलग अलग कमांड में वैकेंसीज है। टोटल 58 पोस्ट पर कैटेगरी वाइज वैकेंसीज जरूर देख लीजिएगा। इक्कीस हज़ार से लेकर उनहत्तर हज़ार तक सैलरी आपको मिलेगी। सबसे बेहतरीन post tradesman mate for ITI student, जो कि ऑल चौंसठ ट्रेड इस फॉर्म को Apply कर सकता है। वैकेंसीज अगर देखा जाए तो western naval command, eastern naval command and southern naval command में वैकेंसीज इनवाइट की गई है। टोटल नंबर ऑफ पोस्ट है 161, 161 पोस्ट पर, जिसमें से आपकी सबसे ज़्यादा रिक्रूटमेंट है western naval command. Western naval command का हेडक्वार्टर मुंबई है। ईस्टर्न नेवल कमांड का हेडक्वार्टर कमेंट करके बताओ, सदर्न नेवल कमांड का हेडक्वार्टर कमेंट करके बताओ। देखो तो कितने स्टूडेंट सच में गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करते हैं कि सिर्फ आप हो हल्ला मचाते हो। अठारह हज़ार से लेकर छप्पन हज़ार नौ सौ सैलरी आपको मिलेगी इसमें। ITI स्टूडेंट ध्यान देना, मैं आपको ट्रेड बता रहा हूँ, थोड़ा सा वेट कर लो। आ, उसके बाद है पेस्ट कंट्रोल वर्कर की अठारह हज़ार से छप्पन हज़ार, इसमें टोटल वैकेंसीज अठारह पोस्ट पर है। कुक की वैकेंसी है टोटल नौ पोस्ट पर। देन आपको मिल जाएगी एमटीएस की रिक्रूटमेंट सोलह पोस्ट पर। तो ये अलग अलग डिपार्टमेंट अलग अलग कमांड में वैकेंसीज आपने देख ली। इसके लिए एज लिमिट क्या होगी आप इसे भी जान लो, जिसके लिए अलग अलग वेरी करता है। फिलहाल अगर मान लो अगर आप चार्जमैन के लिए Apply कर रहे हो अठारह से पच्चीस साल, कुछ वैकेंसी एक्सपीरियंस है मैकेनिक असिस्टेंट में अठारह से तीस साल, ड्राफ्टमैन की अठारह से पच्चीस है, फायरमैन एंड इंजन ड्राइवर के लिए अठारह सौ सत्ताईस है। बाकी बस जितने भी ग्रुप सी जैसे ट्रेड्समैन मेट की हो गया, पेस्ट कंट्रोल वर्कर, कुक की और एमडीएस की अठारह से पच्चीस साल के कैंडिडेट Apply कर सकते हैं। इनमें से चार्जमैन के लिए B.Sc डिग्री या फिर अपना Diploma केमिकल इंजीनियरिंग में कर रखे हो Apply कर सकते हैं। Chargeman factory BSc science physics या फिर diploma electrical electronics mechanical computer engineering भी Apply कर सकते हैं। चार्जमैन मैकेनिक में Diploma मैकेनिकल इंजीनियरिंग या फिर electronics engineering and electricals plus two year की इसमें एक्सपीरियंस होगी, क्योंकि इसमें एक्सपीरियंस के साथ एज लिमिट भी ज़्यादा है और सैलरी भी ज़्यादा होगी। साइंटिफिक असिस्टेंट में तो इसमें B.Sc डिग्री इसमें मांगी ही जाती है। फिर आपकी ड्राफ्ट ड्राफ्टमैन कंस्ट्रक्शंस में तो tenth pass plus two year की एक्सपीरियंस, और फायरमैन की रिक्रूटमेंट है तो इसमें 12th पास, बट इसमें हाईली आपकी फिजिकल स्टैंडर्ड देखी जाती है। फायरमैन की वैकेंसी है, हाइट मेजरमेंट, चेस्ट वगैरह आपकी होती है। इंजन ड्राइवर में यहाँ पर भी आपकी 12th पास मांगी जाएगी और यहाँ पर भी पी एफ टी जो फिजिकल स्टैंडर्ड आपका होना चाहिए एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर, जिससे कि इक्यासी centimetre chest normal and expansion के साथ एटी फाइव, पचास kilo weight. Tradesman mate, ITI student tradesman mate 10th pass plus ITI होनी चाहिए। ITI सारे ट्रेड Apply कर सकते हैं, मैं आपको ट्रेड बता रहा हूँ। ऑलमोस्ट पेस्ट कंट्रोल कुक की एमडीएस में सारे कैंडिडेट में 10th पास के कैंडिडेट Apply कर सकते हैं, बट जो एमडीएस की रिक्रूटमेंट है यहाँ पर ITI पास आउट कैंडिडेट भी एलिजिबल Apply करने के लिए। ओके, ये एग्ज़ाम्स की स्कीम है, यानी कि इस बेसिस पे एग्ज़ाम पैटर्न आपका होगा। चार बेसिकली सब्जेक्ट होगा, जनरल इंटेलिजेंस, जनरल रीजनिंग और जनरल अवेयरनेस, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड यानी कि मैथ और इंग्लिश लैंग्वेज। पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन का होता है और नब्बे मिनट का टाइम आपको यहाँ पर दी जाती है। एग्जाम्स लेवल मॉडरेट होता है, यानी थोड़ी सी भी पढ़ाई अपनी ग्रुप डी लेवल का कर रखा है तो एग्जाम्स आप आराम से क्वालिफाई कर जाओगे। ऑनलाइन एप्लीकेशन 20 जुलाई 2024 आज से स्टार्ट है, 2 अगस्त तक इसका जो फॉर्म है आप फिलअप कर सकते हैं। तो जाइए, जल्दबाजी ज़रूर दिखाएं क्योंकि डेट कम है और आराम से फॉर्म Apply करें। अब ट्रेड देख लो भाइयों, जितने भी ITI स्टूडेंट हैं ये सारे ट्रेड का नाम है। इसमें ऑलमोस्ट जितने भी स्टूडेंट देख रहे हैं सारे ट्रेड आप अपना अपना चेक कर सकते हैं। टोटल मिला के 64 ट्रेड है। उम्मीद करता हूँ हर एक स्टूडेंट का ट्रेड में इसमें नाम हो। नोटिफिकेशन आपको डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल में भी दे दी जाएगी, तो वहाँ से जाकर आप डाउनलोड कर सकते हैं। ओके, तो सब चीज़ मैंने बता दी है, जाइए जाकर फॉर्म Apply कीजिए। फॉर्म Apply करने में आपको पैसा भी लगने वाला है, एप्लीकेशन फ़ी जो कि 295 एप्लीकेशन फ़ी लगेगा। बाकी बात आपको ऑनलाइन ही पेमेंट करना है। एंड जितने भी S T S C candidate हैं उनके लिए एप्लीकेशन चार्ज यहाँ पर नहीं होगा, यहाँ तक कि वीमेन कैंडिडेट का भी चार्ज यहाँ पर नहीं लगने वाला है। सो हरी अब 2 अगस्त तक लास्ट डेट है। कुछ डाउट होगा इसके रिगार्डिंग तो कमेंट करके बताना। वीडियो इस पर लगी हो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।